आम खाने के बाद भूलकर भी ना खाएं ये तीन चीजें, वरना आप जिंदगी भर पछताओगे। यकीन नहीं आता तो आप खुद देख लीजिए। दोस्तों, फलों का राजा आम हम सभी लोगों का फेवरेट फूड होता है। साल भर मुझे भी और आपको भी शायद इंतजार रहता होगा आम का कि कभी आएगा और कब हम ये खाने को मिलेगा। वैसे टेस्ट के साथ साथ आम हम लोगों की हेल्थ के लिए भी बहुत बढ़िया चीज़ है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि अगर आप आम के साथ मिलाकर खाएंगे या इसके आगे पीछे खाएंगे तो इससे आपको नुकसान भी हो सकता है। और यही आम जो आपके लिए फायदेमंद है, न्यूट्रिशंस है, ये आपके लिए अपोजिट काम भी कर सकता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जो कि आपको आम के साथ कभी भी नहीं खानी चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, ayurveda में डाइट को लेकर बहुत सारे नियम हैं और इन्हीं नियमों में से एक नियम होता है फूड कॉम्बिनेशन को लेकर। यानी ayurveda में दो तरह के फूड कॉम्बिनेशन होते हैं, एक तो होते हैं इनकम्पेटेबल foods और एक होते हैं कंपेटेबल फूड। इनकम्पेटेबल फूड का मतलब ऐसी चीजें हैं जो आप साथ में बिल्कुल भी नहीं खा सकते हैं या आपको नुकसान दे जाती हैं इनको साथ में खाने से। वहीं कंपेटेबल फूड ऐसी चीजें हैं जो आप आपस में मिला के खा सकते हैं। इनकम्पेटेबल foods को ayurveda में विरुद्ध आहार भी कहते हैं। विरोध का मतलब है आप जानते ही हैं अपोजिट या फिर अगेंस्ट, और आहार का मतलब होता है फूड यानी कि खाना। वैसे आम को लेकर ayurvedic रिसर्च में बहुत कुछ स्पेसिफिक चीजें नहीं दी गई हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल आपको किसी चीज को नहीं खाना है साथ में, लेकिन अगर हम जर्नल ayurvedic प्रिंसिपल के अनुसार फूड कॉम्बिनेशन के बेस पे देखें तो टोटल तीन तरह के ऐसे foods हैं जो कि आपको आम के साथ बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए। दोस्तों, ऐसा जनरल रूल ayurveda में अलग-अलग फ्रूट्स को एक साथ मिलाकर खाने के लिए मना किया जाता है। ayurveda के अकॉर्डिंग आपको एक टाइम में एक ही तरह का फल खाना चाहिए और इसी प्रिंसिपल के अकॉर्डिंगली हम कह सकते हैं कि mango को भी आपको और दूसरे फ्रूट के साथ मिलाकर नहीं खाना चाहिए। अगर आप अलग-अलग फ्रूट्स को दोस्तों एक साथ मिलाकर खाते हैं तो उससे आपके पेट के अंदर इंडाइजेशन, गैस और एसिडिटी वगैरह पैदा हो सकती हैं। और इसकी रीजन ये है, इसकी वजह ये है कि जो अलग-अलग फ्रूट्स होते हैं उनके डाइजेशन का जो समय होता है, जो टाइम होता है, वो भी अलग-अलग होता है। और जब हम अलग-अलग फ्रूट्स को साथ में मिलाकर खाते हैं तो उसकी वजह से ये हमारे पेट में ज़्यादा लंबे समय तक पड़े रहते हैं और इसी की वजह से हमारे पेट में गैस, एसिडिटी, इंडाइजेशन वगैरह पैदा हो जाती हैं। कई बार पेट में दर्द भी इसके कारण हो जाता है। तो इसलिए आपको आम को अलग-अलग फ्रूट्स के साथ मिलाकर कभी भी नहीं खाना चाहिए। वैसे तो किसी भी फ्रूट को आपस में आपको नहीं मिलाना चाहिए, लेकिन खास तौर से अगर हम आम की बात करें तो इसके साथ आपको संतरा, मौसमी, केला और नींबू, इन चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं मिलाना चाहिए। ये आपको ज़्यादा नुकसान करती हैं। दूसरी चीज़ जो कि आपको mango के साथ कभी भी मिलाकर नहीं लेनी चाहिए वो है दूध या दूध से बना कोई भी प्रोडक्ट। दोस्तों ये पॉइंट आपके लिए थोड़ा सा शॉकिंग हो सकता है क्योंकि ये गलती हम सभी लोग करते हैं। हम बचपन से अपने यहाँ वो lassi, milk shake, mango ice cream, mango cream वगैरह, mango शेक खाते आए हैं और ये सब की सब चीज़ जो है वो आम को दूध के साथ मिलाकर ही बनाई जाती हैं। लेकिन ayurvedic प्रिंसिपल के हिसाब से अगर हम देखें तो ये बिल्कुल गलत प्रैक्टिस है। ऐसा हमारे लिए नुकसानदेह होता है। इस तरह से दूध के साथ आम को मिलाकर खाने से हमारी डाइजेस्टिव फायर यानी हमारी जो अग्नि होती है पेट में, या आप कह सकते हैं हमारी बॉडी में एक ऐसी इनहेरिट पावर होती है जो कि खाने को पचाने का काम करती है, ये कमजोर होने लगती है, जिसकी वजह से इंडाइजेशन, गैस और बॉडी में कई बार टॉक्सिन्स भी पैदा होने लगते हैं। तो दूध या दूध से बनी कोई भी चीज के साथ आपको आम मिला के नहीं खाना चाहिए। और एक इम्पोर्टेंट बात जो आपको यहाँ पर समझना जरूरी है वो ये कि अगर आप दूध के साथ आम को मिलाकर खाते हैं तो इससे हमारी बॉडी में वजन बहुत तेजी से बढ़ता है, फैट बढ़ने लगता है। तो ये भी एक साइड इफेक्ट है जो कि आपको आम को दूध के साथ लेने से या फिर दूध से बनी दूसरी चीजें जैसे कि दही है या मट्ठा है या फिर पनीर है, इस तरह की चीजों के साथ लेने से हो सकती है। तीसरा पॉइंट ये है दोस्तों कि आपको खट्टी और ज़्यादा मसालेदार चीज़ों के साथ कभी भी आम को नहीं खाना चाहिए। साथ खाने से यहाँ मेरा मीनिंग सिर्फ मिलाकर खाना नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम मसालेदार चीज़ों में आम मिला लेते हैं, लेकिन आम खाने से जस्ट जो पहले या उसके जस्ट जो बाद खाना भी इसके साथ में खाना ही माना जाएगा और मिलाकर खाना ही माना जाता है। खटाई या स्पाइसी चीज़ें जब आम के साथ खाते हैं तो इससे हमारी बॉडी में पित्त दोष पैदा होता है। पित्त दोष पैदा होने की वजह से पेट में होता है गैस और एसिडिटी पैदा हो जाती है और कई बार हमारे ब्लड के अंदर इम्प्योरिटी पैदा हो जाती है, गंदगी पैदा हो जाती है या फिर एलर्जी वगैरह भी हमें हो सकती है। दोस्तों, इन तीन चीज़ों के अलावा आम खाने के फौरन पहले या बाद में आपको कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए या कोल्ड ड्रिंक या फिर चाय या फिर कॉफ़ी को नहीं पीना चाहिए। अगर आप आम के साथ पानी, चाय या कॉफ़ी का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके पेट में बहुत सारी प्रॉब्लम पैदा हो सकती हैं, जैसे कि इंडाइजेशन, पेट में गैस का होना, दर्द का होना यानी जी मचलाना या फिर उल्टी भी आपको हो सकती है इसके कारण। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जिसके साथ आपको आम खाने से परहेज करना चाहिए वो है करेला। तो उसको अक्सर हम लोग खाना खाने के बाद आम इंजॉय करते हैं, लेकिन हमेशा ध्यान रखिए कि अगर खाने में आपने करेले की सब्जी बनाई है और वो खाई है तो इसे खाने के बाद आपको आम बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। करेले के साथ आम खाने से आपको पेट में दर्द हो जाता है, आपका जी मचलाने लगता है, उल्टी की शिकायत भी आपको इससे हो सकती है। दोस्तों, ये जितनी भी चीज़ें मैंने आपको आज बताई हैं ये सभी ayurvedic प्रिंसिपल पर बेस्ड हैं और मॉडर्न साइंस के हिसाब से इसका कोई भी मीनिंग नहीं बनता है, क्योंकि मॉडर्न साइंस इन चीज़ों को नहीं मानता है। तो इसलिए अगर आप ayurveda को मानते हैं तो इन चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान रखिए। आम के साथ इन चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं खाएं। लेकिन अगर आप ayurveda में बिलीव नहीं करते हैं, अगर आपको ये सब बेकार की बातें लग रही हैं तो आपको कौन रोक सकता है खाने से? तो आप बेझिझक होकर इन चीज़ों को खाइए। और मैं तो कहता हूँ एक बार ट्राई जरूर कीजिए, साथ में मिलाकर जरूर खाइए। इन्हें खाने के बाद हो सकता है आप भी ayurveda को मानने लग जाएं। आई होप आप मेरी बात को समझ रहे हैं, आपने मेरा पॉइंट समझ लिया है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करता हूं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर भी कीजिए, क्योंकि अभी आम का सीजन चल रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये पता होना चाहिए कि क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना, अपना ध्यान रखना। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो।